हेलो गाइस, आज हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 13.1 में question number 5। Question number 1, 2, 3, 4 हमने कंप्लीट कर लिए हैं, आज हम 5 से स्टार्ट करेंगे। मैं क्वेश्चन रीड कर रहा हूँ। A hemispherical depression is cut out from one face of cubical wooden block such that the diameter L of the hemisphere is equal to the edge of the cube. तो यहाँ तक हमारे पास क्या इन्फॉर्मेशन है कि एक क्यूब जो है बॉक्स है, क्यूबिकल बॉक्स है, उसके अंदर से जो है हमने एक वुडन, जो ये वुडन बॉक्स है इसके अंदर से हमने एक हेमिस्फेरिकल जो शेप होती है, यानी कि आधी आधी बॉल कह सकते हैं, फिर एक कटोरी की जो शेप होती है वो हमने इसमें से निकाल ली, यानी कि उसको उसमें से एरिया इतना कट हो चुका है। फिर हमने क्या करना है, determine the surface area of the remaining solid. जो अब जो रिमेनिंग सॉलिड एरिया रह गया, यानी कि जो इसके बॉक्स में से निकालने के बाद जो हिस्सा रह गया उसका एरिया हमें फाइंड करना है। तो वो किस तरह से करेंगे, तो इसमें हमारे पास जो है सबसे पहले इसकी क्या बताई गई है, हमारे पास इसका डायमीटर बताया गया है हेमिस्फीयर का एल, तो उसी का यूज़ करते हुए हमने सॉल्व करना है। तो जो हमारे पास डायमीटर बताया गया है हेमिस्फीयर का वो वुडन बॉक्स में से निकाला गया है, यानी कि उसकी एज भी 7 होगी। तो हमने वही किया, सबसे पहले जो क्यूबिक, क्यूब की जो एज है वो एल है और इसका डायमीटर भी एल है, तो रेडियस कितनी हो जाएगी एल बाई टू, हेमिस्फीयर की रेडियस आ गई एल बाई टू, और हमारे पास क्यूब की जो है एज यानी कि साइड है वो है एल। अब इसका यूज़ करेंगे, हमें जो total surface area of solid जो शेप बन गई अब उसका एरिया चाहिए, तो उसमें सबसे पहले क्या है, एक क्यूब है तो उसका एरिया लगाएंगे, यानी कि surface area of cubical part, ठीक है। उसके बाद प्लस कर देंगे इसके अंदर हम curved surface area of, curved surface area of hemispherical part, यानी कि जो हेमिस्फीयर हमने निकाला था उसके अंदर वो जगह रह गई होगी तो हमने उसको लिखा, माइनस उसका जो बेस है यानी कि area of base of hemispherical part, अब जो उसका बेस रह गया वो माइनस कर देंगे क्योंकि वहां से अब वो गायब हो चुका है। यानी कि देखिए जैसे ये बॉक्स था, इस बॉक्स के अंदर से हमने हेमिस्फीयर निकाला, अब ये ऊपर का एरिया तो इसका गायब हो चुका होगा तो वो हमने साइड में कर दिया, यानी कि उसमें से माइनस कर दिया, बाकी जो बचा था उन दोनों को हमने ऐड कर दिया। तो इसको सोल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो इनका क्या फॉर्मूला होता है, सबसे पहले हमारे पास है surface area of cubical part, क्या होता है six A square, six A square plus करना है curved surface area of hemispherical part, तो क्या फॉर्मूला होता है टू पाई आर स्क्वायर. फिर इसमें से लेस क्या करना है, area of base of hemispherical part, यानी कि जो हेमिस्फीयर है उसका जो बेस बना हुआ है, यानी कि वो सर्कल की शेप में है, सर्कल का क्या फॉर्मूला होता है, area of circle pi r square, वो हमने लेस कर देना है, पाई आर स्क्वायर हम लेस कर देंगे। तो इनको सोल्व करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू रह जाएगी, पाई आर स्क्वायर और ये सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है। ये मैंने लिख रखा है सिक्स एच का स्क्वायर यानी कि six A square plus pi r square. तो हमारे पास इनकी वैल्यूज भी गिवन थी, एज किसके इक्वल थी, एल के इक्वल है, तो यहाँ पे हमने सिक्स एल स्क्वायर कर दिया प्लस पाई आर कितना था, एल बाई टू था, तो हमने एल बाई टू का स्क्वायर करना है। यहाँ पे मैंने स्क्वायर कर रखा है, देखिए ये स्क्वायर हो रखा है। तो आपने भी इसी तरह से सोल्व करना है। अब क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा सा सोल्व करते हैं। Six L square plus pi को एल स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, पाई एल स्क्वायर बाय में टू, यानी कि टू का क्या करना है, टू का भी स्क्वायर होगा तो वो फोर हो जाएगा, तो यहाँ पे फोर है। फिर इसका एलसीएम लेना है, एलसीएम लेंगे हमारे पास twenty four L square plus pi L square upon में क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, इनमें से कॉमन क्या ले सकते हैं, इसको हम वन बाई फोर अलग लिख सकते हैं, यानी कि इसको हमने क्या लिखा, वन बाई फोर मल्टीप्लाई में है, यानी कि ब्रैकेट में कर सकते हैं ट्वेंटी फोर प्लस, यानी कि twenty four L square plus pi L square. अब इसमें एल स्क्वायर भी सेम सेम है तो एल स्क्वायर को भी हम कॉमन ले लेंगे। क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे तो क्या रह जाएगा, one by four twenty four plus pi इधर एल स्क्वायर। ये हमारे पास लास्ट में रिजल्ट रह जाएगा, यही हमारा आंसर है। अब इसमें हमें क्या लगाना है, यूनिट जो लगानी है वो क्या लगानी है। जैसे कि पीछे हमने अब तक जो सम किए उनमें सेंटीमीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर क्यूब इस तरह से लग रहे थे, लेकिन यहाँ पे क्या लगेगा, यूनिट स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे हमने यूनिट लगाई, जो भी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वहाँ पे यूनिट गिवन होगी, यानी कि सेंटीमीटर मीटर वो लिखने हैं। तो यहाँ पे नहीं था तो हमने यूनिट लिखा, और हम क्या फाइंड कर रहे हैं, Surface Area फाइंड कर रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पे स्क्वायर किया। अगर volume होगी तो हम यहाँ पे क्यूब कर देंगे। तो इस तरह से question number 5 भी कंप्लीट हो जाता है। अगर आपको Video अच्छी लगती है, Video को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, ताकि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएँ।